Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। और आज हम ऐसी एग्ज़ाम की डेट के बारे में बात कर रहे हैं जिसका जो है बच्चों को काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार है। आज हम बात करने वाले हैं भाई HSSC PGT screening exam date, जिसका बच्चे जो है तहे दिल से जो है वेट कर रहे हैं। और वेट क्यों भी ना करें, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम थे आपकी, जो आपकी नोटिफिकेशन थी टू थाउजेंड नाइनटीन में आई थी, ठीक है, और 19 के बाद आपका अभी जो है 2021 भी जा रहा है, तो पूरा पूरा दो साल से ज़्यादा जो है इन वैकेंसी को आउट हुए टाइम हो गया है, लेकिन अभी तक जो है एग्ज़ाम की कोई भी जो है न्यूज़ नहीं थी। लेकिन फाइनली जो है अभी एग्ज़ाम की डेट्स को लेके जो है आ रहा है कि भाई एग्ज़ाम जो है हो सकता है कि आपका 20 फरवरी से 28 फरवरी के बीच में हो जाए। तो सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो भाई चलते हैं एक बार कि क्या जो है न्यूज़ फैल रही है, तो एक बार उसको देख लेते हैं कि क्या जो है न्यूज़ बताई जा रही है कि एग्ज़ाम जो है वो आपका कब तक हो सकता है। हाँ जी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, दिख रहा होगा आपको कि जो आपका पीजीटी स्क्रीनिंग के जो एग्ज़ाम है वो 20 फरवरी से 28 फरवरी तक चलेंगे। अवश्य यहाँ पे जो है रीओपन एस्टेट जो है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी जो वैकेंसी है वो रीओपन होने वाली है, ठीक है। आपकी जो वैकेंसी है वो क्या होने वाली है, रीओपन होने वाली है, क्योंकि सभी वेट करें कि कब ये आपका एस्टेट का एग्ज़ाम हो और इस एस्टेट के एग्ज़ाम के बाद कब आपकी जो है रीओपन की डेट आए, और रीओपन होते ही जो है आपका जो है जो आपका स्क्रीनिंग का एग्ज़ाम है कंफर्म है कि होगा ही होगा, है ना, कंफर्म है होगा ही होगा। तो फिलहाल जो है यही आ रहा है। पहले तो लग रहा था भाई मार्च में होगा, लेकिन मे भी जो है अगर आपका फरवरी में भी हो जाता है तो आप जो है तैयार हो जाओ। मैं तो यही कहूँगी कि पंद्रह दिन बाद हो या पंद्रह दिन पहले हो, आपको जो है मेंटली प्रिपेयर रहना है कि एग्ज़ाम जो है वो आ गया, क्योंकि दो साल से बच्चे जो है वो ढीले हो गए हैं, कई बच्चे भूल भी गए होंगे कि एग्ज़ाम है या नहीं देना है। तो इस तरीके से मैं आपको बोल रही हूँ कि भाई अपना जो है आपके पास सॉलिड सॉलिड जो है दो महीने हैं, सीधा सीधी कहानी है भाई। दिसंबर आपके पास है, जनवरी आपके पास है और ढाई महीने हैं, है ना, ढाई महीने हैं आपके पास, कुल मिला के पचास दिन है, पचास दिन है। काफ़ी कुछ आपने पढ़ रखा है, काफ़ी कुछ आपका पढ़ना रहता है, तो अपना जो है आज से ही स्टार्ट कर दो भाई। फरवरी के एंड में नहीं, अगर मार्च के फर्स्ट वीक में भी हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं, मतलब सात आठ दिन ऊपर नीचे कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन हाँ, कंफर्म है कि एग्ज़ाम जो है वो आपका मार्च तक हो जाएगा, मार्च तक हो जाएगा, कंफर्म है ये, अगर कोविड के केसेस वापस से नहीं आते हैं, क्योंकि कोरोना के केस भी आने स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन फिर भी आप इन सारी चीज़ों पर विराम लगाते हुए जो है आप फाइनली जो है अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर लीजिए, क्योंकि पता चले कि एग्ज़ाम डेट आके निकल गई और आप जो है सोचते ही रह गए कि भाई अभी तो होना था, होना था, होना था, तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है भाई। अब जो है स्क्रीनिंग वाले बच्चे भी एक्टिव हो जाओ कि एग्ज़ाम की जो डेट है वो फाइनली जो है आपके साथ ही, मतलब चालीस से पचास दिन या पचास से साठ दिन, है ना भाई, यही है पचास या पचास से साठ, तो मिनिमम नहीं पचास नहीं भाई, मैंने कम बता दिया आपको, ढाई महीने हैं, तो यानी कि सेवेंटी फाइव डेज़ है ना, सेवेंटी फाइव डेज़ या फिर एटी डेज़, तो पचहत्तर और अस्सी दिनों की कहानी है। अगर पचहत्तर अस्सी दिन आपने लाइफ में कुछ कर लिया तो भाई इन पचहत्तर से अस्सी दिनों के बाद जो है आपकी लाइफ एक अच्छी होगी, है ना, अच्छी होगी। तो बस वही है कि अपना कर लीजिए, ताकि जो है ऐसा ना हो कि भाई एग्ज़ाम आके चला जाए और फिर आपको लगे कि या क्या हो गया है ना, हमने तो सोचा ही नहीं था कि ऐसा कुछ हो जाएगा, बट ये तो हो गया। तो क्योंकि अभी एस्टेट है, let's see estate कब होता है, जैसे एस्टेट होगा आपको लास्ट टाइम भी पता है कि एस्टेट का जो रिजल्ट है वो विद इन फिफ्टीन डेज़ में आ गया था। तो अब जो है आप ये ज़्यादा टाइम मान के ना चलो कि भाई एस्टेट होगा, एस्टेट के बाद रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के बाद री ओपन होएंगे, then ये कहानी री ओपन, ये सारी प्रोसेस होगी, है ना। क्या पता वो बहुत ही जल्दी जल्दी कर दें, क्या पता वैकेंसी एक हफ्ते या दस दिन के लिए ही ओपन की जाए, ऐसा ना हो कि पूरे महीने के लिए ओपन की जाए। तो कैसे भी जो है कुछ भी हो सकता है, हरियाणा गवर्नमेंट है, कुछ भी कर सकती है। तो बस मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अपना जो है मेंटली प्रिपेयर रहिए, that's it, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, लगी है तो फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जो बच्चे स्क्रीनिंग एग्जाम की प्रिपरेशन करें उनको भी एकदम से जो है ये ना लगे कि ये क्या हो गया है ना, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thank you.